और देखिए, बीते दिनों कोयले की कमी को लेकर हड़कंप मचा था और अब सरकार ने कोयले और उसके इंपोर्ट पर निर्भरता को कम करने के लिए एक नई पहल की शुरुआत की है। सरकार ने renewable energy के लिए एक बड़ा कदम उठाया है। सरकार ने green day ahead market platform launch किया है और उस प्लेटफॉर्म की मदद से बिजली वितरण कंपनियों को सस्ते में बिजली मिल सकेगी।
Our energy transition is important for us for one more reason. One, of course, is the environment, which we believe in, our government believes in. The other thing, which also is central to the, uh, you know, our country's growth, is to reduce our dependence on imported sources of fossil fuel. Now that, that again is a goal which is central to our government, which is central to us. We want to reduce our dependence on imported sources of petroleum, etc. So that's why we are pushing electrical mobility. And that's why the Prime Minister announced the Green Hydrogen Mission, uh, which uh, you know we shall be taking to the cabinet shortly. Uh, and uh, that Green Hydrogen Mission will also enable the replacement of imported sources of uh, imported fossil fuel sources by green hydrogen made in India from renewable energy.
मेरे साथ मेरे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी यहाँ पर ज्यादा अपडेट के जुड़ गए हैं। प्रकाश, क्या है ये green day ahead market और कैसे हम डिपेंडेंसी जो है वो कोयले के इंपोर्ट पर इससे कम कर सकेंगे?
देखिए, वैसी जनरेशन कंपनियाँ जो खासकर renewable पावर के जनरेशन में लगी हैं उनके लिए काफ़ी अहम दिन है, क्योंकि आज जो ऊर्जा मंत्रालय है उसने एक एक्सक्लूसिव प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जो पावर एक्सचेंजेज हैं उसके ऊपर, Green Day Ahead Market. यानी ये जो एक्सक्लूसिव प्लेटफॉर्म है ये सिर्फ renewable energy जो है उसके लिए लॉन्च किया गया है। इसका मतलब ये है कि जो भी कंपनियाँ हैं renewable जनरेशन सेगमेंट में वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से या जितनी भी बिजली वो एक्सचेंजेस पर बेचना चाहती हैं वो बेच सकती हैं। इसके अलावा इसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा होने जा रहा है, एक तो जनरेशन कंपनियों को होने जा रहा है, क्योंकि जिनके पास PPA नहीं है उनको एक प्लेटफॉर्म मिल गया है कि वो एक्सचेंजेस पे बिजली बेच सकती हैं। इसका फ़ायदा डिस्कॉम्स को भी होगा, क्योंकि जो डिस्कॉम्स renewable energy खरीदना चाहती हैं, सस्ती बिजली खरीदना चाहती हैं, उनको भी एक प्लेटफॉर्म मिल गया है कि वो वहाँ से डे अहेड मार्केट में अपनी ज़रूरत के हिसाब से बिना कोई long term power purchase agreement किए हुए बिजली खरीद सकती हैं। ये विकल्प डिस्कॉम्स के भी हो, के पास भी होगा, क्योंकि कई डिस्कॉम्स ऐसी हैं जो खुद भी renewable जनरेशन में लगी हुई हैं, उनके पास भी अगर उनकी रिक्वायरमेंट से ज़्यादा बिजली है तो वो भी एक्सचेंजेस पर बेच सकती हैं। एक व्यवस्था ये भी की गई है कि जो व्यवस्था है उसमें क्योंकि थर्मल पावर के लिए पहले से व्यवस्था वहाँ पे है, लेकिन renewable के लिए अभी एक्सक्लूसिव व्यवस्था होने के बाद जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं वहाँ पर renewable energy को प्राथमिकता दी जाएगी। तो ये एक तरीके से विन विन सिचुएशन सबके लिए है। सरकार इसके ज़रिए जो है renewable energy की की जो क्षमता है उसको बढ़ाना चाहती है, उस उसके जनरेशन में तेज़ी लाना चाहती है और उसको ध्यान में रखते हुए फैसला किया गया है। तो जाहिर तौर पे जो भी जनरेशन कंपनियां हैं जो renewable energy सेक्टर में आना चाहती हैं उनके लिए मार्केट को ओपन किया जा रहा है, उनको दूसरे विकल्प जो हैं वो दिए गए हैं।
ठीक है प्रकाश, देखिए केंद्रीय बिजली आर के की बिजली मंत्री आर के सिंह ने यह भी कहा कि देश में कोयला का संकट दूर कर लिया गया है और पावर प्लांट्स को आगे भी कोयले की किल्लत नहीं होगी। हालाँकि उन्होंने कहा कि पावर जनरेशन कंपनियों पर कोल कंपनियों का 16,000 करोड़ रुपए का बकाया है। कोल इंडिया अब बिजली उत्पादक कंपनियों से एडवांस में भुगतान मांग रही है। केंद्रीय बिजली मंत्री आर के सिंह ने कहा कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों को भी पचहत्तर हजार करोड़ रुपए पावर जनरेशन कंपनियों को देना है। जब तक इसका भुगतान नहीं होगा कोल संकट का हल निकालना मुश्किल है।
कुल मिलाकर के जो ओवरऑल स्थिति है, कल के दिन में कहीं पर कोई ये हुआ है? कहीं कहीं कोई शॉर्टेज नहीं हुआ। इसके पहले हुआ है? कहीं नहीं। जहां पर कि एक अगर कहीं पर कुछ थोड़ा सा हुआ वो अपने कंस्ट्रेंट के कारण। अब पंजाब में, पंजाब में पहले भी हमने कहा था, अभी भी उन्होंने सुधार नहीं किया।